नमस्कार, आपका Diler Purvanchal में स्वागत है। आज हम आपको आजमगढ़ के चर्चित यादव नेताओं के नाम बताएंगे। इस लिस्ट में सबसे पहला नाम आता है बाहुबली रमाकांत यादव का। रमाकांत यादव आजमगढ़ जिले के सबसे चर्चित नेता माने जाते हैं। आजमगढ़ जिले में रमाकांत यादव की हुकूमत चलती है। रमाकांत यादव आजमगढ़ से चार बार सांसद व पांच बार विधायक हैं। रमाकांत यादव के परिवार का दबदबा आजमगढ़ की सियासत में माना जाता है। बाहुबली सपा विधायक रमाकांत यादव इस समय जेल में बंद हैं। दूसरे नंबर पर नाम आता है बाहुबली दुर्गा प्रसाद यादव का। दुर्गा प्रसाद यादव लगातार नौवीं बार सपा से विधायक हैं। सपा सरकार में दुर्गा प्रसाद यादव पूर्व कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं। आजमगढ़ जिले में रमाकांत यादव के बाद दुर्गा प्रसाद यादव सबसे बड़े नेता माने जाते हैं। जिले की सियासत में बड़ा प्रभाव माना जाता है दुर्गा प्रसाद यादव का। दुर्गा प्रसाद यादव लगातार चुनाव जीत रहे हैं और उन्हें कोई नहीं हरा पाया है। तीसरे नंबर पर नाम आता है पूर्व मंत्री बलराम यादव का। बलराम यादव आजमगढ़ जिले की अतरौलिया विधानसभा से कई बार विधायक रह चुके हैं। वहीं सपा सरकार में वह पूर्व कैबिनेट मंत्री भी रह चुके हैं। बलराम यादव को आजमगढ़ जिले का दिग्गज नेता माना जाता है। मुलायम सिंह यादव और अखिलेश यादव के बेहद करीबी माने जाते हैं बलराम यादव। जिले की सियासत में बलराम यादव का बड़ा नाम है। वहीं चौथे नंबर पर अगला नाम आता है बाहुबली पूर्व विधायक अरुणकांत यादव का। अरुणकांत यादव बाहुबली रमाकांत यादव के पुत्र हैं। बाहुबली अरुणकांत यादव भाजपा के नेता हैं। 2017 में फूलपुर पवई विधानसभा से भाजपा के विधायक थे। अरुणकांत यादव को आजमगढ़ जिले में बाहुबली दबंग छवि का नेता माना जाता है और जिले के चर्चित यादव नेताओं में गिने जाते हैं अरुणकांत यादव। पांचवें नंबर पर नाम आता है विधायक संग्राम यादव का। संग्राम यादव वर्तमान में सपा के विधायक हैं। लगातार कई बार से संग्राम यादव विधायक चुने जा रहे हैं। साफ सुथरी छवि के नेता माने जाते हैं संग्राम यादव। संग्राम यादव सपा राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव के बेहद करीबी माने जाते हैं। संग्राम यादव सपा नेता बलराम यादव के पुत्र हैं और आजमगढ़ जिले के चर्चित यादव नेताओं में गिने जाते हैं संग्राम यादव। आपको ये वीडियो कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन जरूर दबाएं।